कोरोना से बच्चाव के लिए वेक्सिनेशन कार्य हं दौर शहर में विभिन सेंटरों पर जम कर चल रहा है तो महीं रेलवे अधिकारी व करमचारियों द्वारा राज्य सरकार से उन्हें भी वेक्सिनेशन करवाने के लिए पत्र लिखा गया है जिसमें कहा गया है कि वह भी फ्रेंट लाइन वरकर है जहां उन्हें भी जल्द से जल्द वेक्सिनेशन किया जाए पश्चिन रेलवे रतलाम मंडल के पियारों जितेंड जैंत ने बुद्वार को मीडिया के सामने कहा कि पुरिदेश में कोरोना महामारी से बचाव के लिए वेक्सिनेशन हो रहा है व खड़की हो या फिर टिकेट खड़की या फिर और कोई विभाग भी क्यों नहों रेलवे में नित नए लोग से संपर्क में आते हैं क्यूंकि उनका वेक्सिनेशन अभी तक नहीं हुआ है रेलवे पियारों के मुताबिक उन्होंने राजसरकार को वेक्सिनेशन के लिए पत्र लिख कर निवेदन किया है। उन्हें उमीद है कि राजो सकार जल्द ही रेलवी करमचारियों व अधिकारियों के लिए वेक्सिनेशन कारे शुरू करवाएगा। पत्र लिखा है कि हमारे इंप्लोई को वेक्सिनेशन लगाया जाए जिससे की बूर्फ सुरक्षित अपनी डूटी कर पाएं तो वेक्सिनेशन अभी तक रेलवे स्टेशन पर अभी उपलब नहीं हुआ हैं हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी जल्दी यह लोग आएं और स्ट होस्पिटल में आके हमारे जो भी एंप्लोई हैं 45 प्लस और जो भी गंभी वीमार से ग्रसित हैं उन्हों को वेक्सिन लगाएं ताकि हमारे करमचारी और अधिकारी सुरक्षित हो सकता है अगर नहीं लगा रहा है तो हम लोग लोग गडाते हैं तो हम लोग उनको स्वागत करते हैं क्या सब्वेदबाव नहीं कह सकते हैं क्योंकि वह भी सिस्टम सरकारी सिस्टम है सरकारी सिस्टम में जिस तरह से कर रहे हैं हो सकता है कि वह बहुत ज़ादा लोगों की बीच में ब्यस्त हैं और उनकी यहां स्टाफ कम हो सकता है लेकिन हमारा जो रेलवे का स्टाफ है वो भी front-line स्टाफ है बहुत ही कंभीर बीमारी सो संक्रिप भी हो सकता है तो उसके लिए क्यूंकि हमारे हर टीटी और जो भी स्टाफ है जो लोगों की बीच में जाते हैं हजारों लोगों से संपर्ट में आते हैं उनको वैक्शिनेशन होना बहुत जरूरी होता है तो स्टेट गॉवर्मेंट के दौरा प्रात्मि के लोगों को वैक्शिनेशन करना चाहिए और हम लोग इंतियार में हैं जैसे वैक्शिनेशन होता है हम लोग आपको बताएंगे